MCC ने एक दिन के लिए काउंसलिंग शेड्यूल पोस्टपोन किया था, वो अभी नया रिलीज कर दिया है। नए में कोई चेंजिंग नहीं है। उसमें जो रजिस्ट्रेशन 27 से स्टार्ट होने थे वो अभी 28 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं। और इसके बाद में जो चॉइस लॉकिंग, चॉइस फिलिंग की जो डेट है वो 28 अक्टूबर सेम टू सेम है। बाकी रिपोर्टिंग की, रिजल्ट की, सेकंड राउंड काउंसलिंग की और डिम्ड का शेड्यूल सेम टू सेम है, कोई इसमें चेंजिंग नहीं है। बस चेंजिंग इतना है कि जो 27 से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने थे वो 28 अक्टूबर 2020 से स्टार्ट होंगे। बस इतना सा ही चेंजिंग ये नए MCC के शेड्यूल में है। तो आप इसकी website mcc.nic.in की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। अभी चॉइस फिल आपने कैसे करनी है, किस क्रम में कॉलेज फिल करनी है, इसके लिए मैंने ऑल इंडिया कोटा की बुक तैयार कर रखी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं आप और उसके मुताबिक आप चॉइस फिल कर सकते हैं कि किस क्रम में आपको चॉइस फिल करना है। ये मैंने उस बुक के लास्ट पेज में दे रखा है। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।